आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
In this question we have given the equivalent resistance of the given network of resistance between point X and Y is. तो पॉइंट X और Y के बीच में आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना था। यहाँ पे देखो पॉइंट X पे आगे बढ़ोगे थ्री ओम का रेजिस्टेंस लगा, फिर आगे यहाँ पे एक सर्किट गिवन है जिसमें ट्वेंटी ओम, थर्टी ओम, सिक्सटी ओम, फिर आगे हमारे पास देखो ये एट ओम है और यहाँ पे देखो ट्वेंटी फोर ओम और Y के बीच में वन ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो आप देख सकते हो कि अगर मैं इस पॉइंट को यहाँ पे देखो एक पॉइंट में, तो इस पॉइंट से जब आगे बढ़ोगे देखो ट्वेंटी ओम, थर्टी ओम और सिक्सटी ओम ये डायरेक्टली किसमें कनेक्ट होंगे, तीनों पैरेलल कॉम्बिनेशन है। ये तीनों रेजिस्टेंस देखो ट्वेंटी ओम का, थर्टी ओम का, सिक्सटी ओम का, ये तीनों किसमें कनेक्ट होंगे, पैरेलल में। तो पहले इसका इतने पूरे का, ये जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तीनों का अगर मैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालूं, लेट्स से इन तीनों का, तीनों पैरेलल में कनेक्ट थे, इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मैं कह देता हूँ आर इक्विवेलेंट। पहले उसकी वैल्यू मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। तो अगर तीन रेजिस्टेंस पैरेलल में लगे होते तो उनका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होता है one upon R equivalent equals to क्या हो जाएगा, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास देखना आर वन गिवन है ट्वेंटी, तो मैं मान लेता हूँ हमारे पास रेजिस्टेंस आर वन है, ये थर्टी ओम आर टू है और सिक्सटी ओम हमारा आर थ्री है। सारी वैल्यू यहाँ पे पुट कर लेना, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास देखो one by twenty plus R two आ जाएगा हमारे पास one by thirty plus R three आ जाएगा हमारे पास देखो वन बाई सिक्सटी। ये तीन रेजिस्टेंस हो गए, पैरेलल में कनेक्ट थे, इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया। एलसीएम लेके सॉल्व करना, यहाँ पे देखो इसका एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी, ऊपर आ जाएगा हमारे पास देखो three plus two plus one, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यहाँ से आ जाएगा हमारे पास देखो आर इक्विवेलेंट, इसका रेसिप्रोकेट कर दोगे आ जाएगा sixty by six, three plus two plus one कितना हो जाएगा हमारे पास सिक्स। ये क्या आया था हमारे पास वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू, तो अगर आप आर इक्विवेलेंट निकालोगे तो ये रेशियो हमारा चेंज हो जाएगा। तो यहाँ से देखो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस तीनों का जो आ गया हमारे पास देखो टेन ओम आ गया, तीनों का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा उसकी वैल्यू कितनी आ गई टेन ओम। अभी यहाँ पे क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, फिर यहाँ पे आगे अब जब नीचे आओगे तो देखो ये ट्वेंटी फोर ओम जो रेजिस्टेंस है और हमारे पास जो एट ओम है, फिर से दोनों पैरेलल में कनेक्ट हो गए, तो इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आपको कैलकुलेट करना होगा। ट्वेंटी फोर ओम और एट ओम किसमें कनेक्ट थे, ये पैरेलल में कनेक्ट थे, तो इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस मैं कह सकता हूँ, लेट्स से हमारे पास इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आर डैश था, किसका ट्वेंटी फोर और एट ओम का, तो उसकी वैल्यू कैलकुलेट होगा, पैरेलल में कनेक्ट है तो one upon R dash equals to आ जाएगा one upon R one plus one upon R two. ये फॉर्मूला हो गया, क्योंकि पैरेलल में कनेक्ट थे तो इनका equivalent resistance one upon R dash is equals to one upon R one plus R two होगा। आर वन देखो गिवन हमारे पास वन अपॉन ट्वेंटी फोर, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, ये ट्वेंटी फोर ओम और एट ओम रजिस्टर जो पैरेलल में कनेक्ट है, one upon twenty four plus one upon R two कितना हो जाएगा हमारे पास एट। इसको सॉल्व कर लेना, एलसीएम आ जाएगा इसका ट्वेंटी फोर, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास देखना वन प्लस थ्री अब यहाँ पे आ जाएगा, तो ये आ गया वन अपॉन आर डैश। अब यहाँ पे देखना इसको अगर मैं सॉल्व करूँगा आर डैश की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट करूँगा आ जाएगा twenty four by three, twenty four by four, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सिक्स ओम। तो आर डैश आ गया हमारे पास सिक्स ओम। और सर्किट हम इस तरह से अब रिड्यूस कर सकते हैं। देखो जितने भी हमारे पास बीच में रेजिस्टेंस थे, यहाँ पे देखो हमारे पास एक्स था, ऊपर यहाँ पे एक रेजिस्टेंस हमारा थ्री ओम का लगा हुआ है, आगे यहाँ पे देखो सर्किट में जो तीन रेजिस्टेंस थे उनका मैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर चुका था आर इक्विवेलेंट। तो एक सिंगल रेजिस्टेंस मैं इसको रिप्लेस कर सकता हूँ। देखो सिंगल रेजिस्टेंस हो गया हमारे पास आर इक्विवेलेंट। फिर आगे आया नीचे भी देखो हमारे पास दो रेजिस्टेंस दोनों पैरेलल में थे, ट्वेंटी फोर ओम और एट ओम। तो इन दोनों का मैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर चुका हूँ आर डैश। तो दोनों हटा के एक सिंगल रेजिस्टेंस लगा दूंगा, देखो आर डैश। आगे मैं नीचे गया तो यहाँ पे देखो हमारे पास पॉइंट वाई और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ था वन ओम का, यहाँ पर देखो हमारे पास ये हो गया पॉइंट वाई। अब यहाँ से अगर देखो ये तीनों जो जितने भी रेजिस्टेंस थे यहाँ पे चारों रेजिस्टेंस एक सिंगल वायर में कनेक्ट है, मतलब ये चारों किस में कनेक्ट हो जाएंगे हमारे पास, देखो सीरीज कॉम्बिनेशन ये चारों का हो जाएगा। क्योंकि मान लो अगर आप यहाँ से आई करंट देखो दोगे आई करंट, तो जितने भी रेजिस्टेंस देखो सब में आई करंट सेम फ्लो करेगी। इट मीन्स जितने भी रेजिस्टेंस थे three ohm R equivalent R dash और वन ओम, ये सब हमारे पास किस में कनेक्ट होंगे सीरीज में। तो आर इक्विवेलेंट की वैल्यू पहले आ चुकी थी हमारे पास देखो टेन ओम, आर डैश की वैल्यू आप कैलकुलेट कर चुके हो सिक्स ओम। तो अगर सीरीज में कनेक्ट होंगे तो X और Y के बीच में लेट से जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस था टोटल रेजिस्टेंस आर टी में मान लेता हूँ, तो उसकी वैल्यू ये सब सीरीज में कनेक्ट थे तो इनको जस्ट सिंपली आप ऐड कर दोगे, क्योंकि अगर रेजिस्टेंस हमारा सीरीज में कनेक्ट होते हैं उनको हम सिंपली ऐड कर देते हैं। तो थ्री प्लस आर इक्विवेलेंट की वैल्यू मैंने कैलकुलेट किया टेन ओम, प्लस यहाँ पे देखो आर डैश की वैल्यू सिक्स है, प्लस यहाँ पे देखो एक एक्स्ट्रा वन ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ था, क्वेश्चन में भी गिवन है ये वाला रेजिस्टेंस वन ओम। क्लियर। तो इसको सॉल्व कर लेंगे, हमें अपनी वैल्यू मिल जाएगी टोटल रेजिस्टेंस बिटवीन एक्स और वाई, ये आ जाएगा हमारे पास देखना। तो three plus ten plus six plus one ये कितना हो जाएगा हमारे पास देखना, ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी ओम। तो एक्स और वाई के बीच में हमारे पास एक सिंगल रेजिस्टेंस मैं लगा सकता हूँ देखना, इन सबको हटा के हमारे पास एक्स पॉइंट था ये वाई पॉइंट था, इन सबको हटा के मैं एक सिंगल रेजिस्टेंस लगा सकता हूँ और वही हमारे पास देखो एक्स और वाई के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आएगा। मैं सारे रेजिस्टेंस को हटा करके देखो एक सिंगल रेजिस्टेंस लगा सकता हूँ एक्स और वाई के बीच में, ये ट्वेंटी ओम का, यही हमारा एक्स और वाई के बीच में टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा ट्वेंटी ओम इस क्वेश्चन का आंसर। तो अगर ऑप्शन देखोगे option number three is the right answer of this question, twenty ohm का। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।